बागपत में भाजपा के पूर्ग दर्जा प्राप्त मंत्री की हत्या की गए है जिससे इलाके में संसनी है वारदात को अंजाम देने वाले CCTV में कैद हुए है जो बाइक पर सवार होकर आए थे और वारदात को अंजाम देते हुए उनकी स्कार्पियों लेकर फरार हो गए है CCTV के अनुसार इस वारदात को 45 मिनिट में अंजाम दिया गया है फिलहाल पुलिस मामले की तफ्तीश में जुटी है भाजपा नेता आत्माराम तोमर का घर बड़ोत थाना इलाके के बिजरोल रोण पर है जहां आत्माराम तोमर बीती शांग घर पर अकेले थे और अंदर से गेट बंग था तभी लगभग पौने साथ बजे दो बाइक सवार आये जिन्होंने फोन तरके गेट को खुलवाया और अंदर चले गए और साड़े साथ बजे उन में से एक शक्स स्कार्पियों लेकर निकलता है और दूसरा जिस बाइक से आया था उसी बाइक से वापस जाता है सत्ताधारी नेता की हत्या की सूचना मिलते ही पुलिस महकमा हरकत में है और महकमे के आला अधिकारी भी दलबल के साथ बारदात स्थल पर पहुँचे हुए थे जिन्होंने खुद भी मामले की तफ्तीश की थी पुलिस अधिक्षक नीरज कुमार जादौन के अनुसार परिजनोंने निकट संबंधियों पर पैसे के लेन देन का आरोप लगाया है उसके आधार पर इफायार दर्ज की जा रही है पोस्ट मार्टम रिपोर्ट आने के बाद हत्या के कारणों का खुलासा हो सकेगा दर्वाजा बाहर से बनता ताला लगा हुआ है ताला तुलवाया गया है अधकाल विक बोडी को मॉच्छी बेजा गया जहां उसका पुस्ट मार्टम होना है कि कारण पीक का पुस्ट मार्टम के माहत पता चलेगा तो गरवालों से पूस्ता ची तो गरवालों ने एक कि अज़ा है चाले जा रही हैं उसका पूसा करते ऑन गवालों को शाक फुस। जो कह रहे हैं कि दो घार्या के ती इनिवा थी तो स्कॉर्पियो जो मिसिंग में उसको बरामत करा रहे हैं उसमें भी लगया हुए भिजा थे कि था थी चूपरव बरामत करा रहे है कि उसमें भी लगया हुए तेक थाथ यूट करेन